यहाँ पे टिप्स को पूरा करने के लिए आपको ताज़ी नीम की पत्तियाँ ले लेनी है। अगर इसमें फ्रूट मिल जाए इसका, ये और भी ज़्यादा अच्छा होता है। तो ढेर सारी नीम की पत्तियाँ ले ली है, साथ ही साथ एक प्याज ले लिया है, मीडियम साइज़ का है, अगर छोटा हो तो दो ले सकते हैं। इसको छील देना है, ऊपर और नीचे वाले भाग को काट देना है और इसको इसका छिलका निकाल देना है। तो इसका छिलका निकाल देने के बाद इसको छोटे टुकड़े में काट देना है। फ्रेंड्स, ये बहुत यूज़फुल टिप्स है, स्पेशली बरसात के दिनों में बालों के गिरने की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इस टिप्स को ज़रूर आजमा के देखिएगा, बहुत ही इफेक्टिव है ये। तो यहाँ पे काट लिया प्याज को, साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है। ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, ये डैंड्रफ को कम करता है, बालों में शाइनिंग लाती है, साथ ही साथ जो आप प्याज से जो तेल बनाते हैं उसका जो स्मेल होता है उसको कम भी करता है। फ्रेंड्स, इसको ज़रूर डाल दीजिएगा। अब सारी चीज़ों को मिक्सी के जार में डाल देना है। तो नीम की पत्तियाँ जो हमने ली थी उसको मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब ये प्याज अदरक जो काट करके रखा है इसको भी डाल देना है। अब इसमें एक चम्मच मेथी दाना डाल देना है, साथ ही साथ एक चम्मच kalonji को भी डाल देना है। इसको मंगरेल भी कहते हैं हिंदी में, बहुत ज़रूरी होता है ये बालों के लिए, तो डाल देना है। साथ ही साथ आप इसको पीसने के लिए यहाँ पे मैंने नारियल तेल लिया है, आप इसकी जगह जो भी तेल यूज़ करते हैं, मस्टर्ड ऑयल या जो भी ऑयल आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं। थोड़ा सा तेल डाल दिया, थोड़ा बचा करके रखा है, मिक्सी के जार में अच्छे से इसको पीस देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से पेस्ट बन जाएगा। अब एक लोहे की कढ़ाई यहाँ पे लिया है मैंने इसको पकाने के लिए, अगर आप चाहें तो दूसरी भी कढ़ाई जो आपके पास स्टील की हो वो ले सकते हैं। अब इसमें इस मिक्सचर को डाल दिया है, जो बचा हुआ तेल है उसको भी डाल देना है। डाल करके एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना और इसको कुक कर लेना चार पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे। फ्लेम बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, लो टू मीडियम के बीच में ही रहना चाहिए। पाँच से सात मिनट काफ़ी होता है। अच्छे से इसको कुक कर लेना है। शुरू में मिक्सचर को थोड़ा सा एक बार बराबर मिक्स कर दें ताकि जो पिसी हुई चीज़ें हैं और तेल आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद धीमी आंच पे इसको छोड़ देना है पाँच सात मिनट के लिए, बहुत अच्छे से पक जाता है। बीच बीच में एक आध बार चला दें, बार बार चलाने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। और हाँ दोस्तों, ये कोई नया नुस्खा नहीं है, बहुत पुराने ज़माने से दादी नानी के ज़माने से चलता आ रहा है। नीम की पत्तियाँ तो ऐसे भी आपको पता है बहुत गुणकारी होती हैं। तो अगर बालों में जू हो गया हो, बच्चों के बालों में हो जाता है या बहुत डैंड्रफ हो गया हो, तो ठंडी के दिनों में, बरसात के दिनों में स्पेशली ये बहुत काम आने वाली चीज़ है। और ये लीजिए फ्रेंड, लगभग छः सात मिनट हो चुके हैं, स्विच को ऑफ कर दिया है। ऑफ करने के बाद इसकी कुकिंग अपने आप थोड़ी होती रहती है, तो आपको ऐसे ही इसको ठंडा कर लेना है। जब एकदम अच्छे से ठंडा हो जाए तब इसको छान लेना है। छानने के लिए एक पतला कॉटन कपड़ा को छन्नी में रख देना है और इस तेल को डाल देना है। बहुत अच्छे से छन जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, बच्चे भी कर सकते हैं, बड़े भी कर सकते हैं, जेंट्स लेडीज़ हर कोई कर सकता है इसको। कोई भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत उपयोगी है ये।
और इसको रूम टेम्परेचर पे आप एक से दो महीने आराम से रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है। तो हफ़्ते में कम से कम दो दिन इसको ज़रूर लगाएँ बालों में। बाल लंबे, काले, घने होंगे, बालों की झड़ने की समस्या सारी ख़त्म हो जाएगी। तो इसको लगाना कैसे वो बता रही हूँ। जब बाल एकदम साफ़ और सूखे हो, तभी इसको लगाना है। बाल की जड़ में, बाल में पूरा अच्छे से लगा देना है, रात भर रहने देना है, अगले दिन शैम्पू कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया तेल बन के रेडी हुआ है। और हाँ दोस्तों, अगर इतना ज़्यादा टाइम नहीं है कि रात भर रख सके तो एक घंटे भी इसको रख सकते हैं बालों में। बाल में अच्छे से एकदम लगा देना है, एक से दो घंटे रहने देना है, उसके बाद शैम्पू कर लेना है। फ्रेंड्स, यकीन मानिए बाल आपके बहुत स्वस्थ हो जाएँगे, बालों की झड़ने की समस्या काफ़ी कम हो जाएगी। तो ज़रूर इस्तेमाल करें फ्रेंड्स इसको। तो चलिए दोस्तों, आप लोग अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखिए। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। बाय।